सो विभू, कल हमने आपके सामने एक एनालिसिस करी थी, यहाँ पर मैंने एक डिमांड जोन बनाया था।
हाँ।
डिमांड जोन के बाद मैंने बोला था वो एनालिसिस करने के बाद कि मुझे मार्केट बावन हज़ार से ऊपर दिखती है।
हाँ।
अभी मार्केट बावन हज़ार से ऊपर पहुंच चुकी है, ठीक है।
हम्म।
तो बुलिश सिनेरियो था। अब बात होती है वो तो निकल चुका है, व्हाट इज नेक्स्ट।
हाँ।
अब लोगों ने वो वीडियो अब देखा होगा या अब तो हो गया, नाउ अब हमें क्या दिखता है, अब क्या क्या हो सकता है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम एक चीज समझने वाले हैं। लोग बहुत सारे indicators की बात करते हैं, अभी तक मैंने आपको एक भी इंडिकेटर के बारे में नहीं बताया।
हम्म। नहीं, सुपर ट्रेंड बताया था।
सुपर ट्रेंड आपको पता है और आरएसआई एक बार हमने डिस्कस किया था, ठीक है, बट हमने उसके ऊपर कोई ट्रेडिंग नहीं करी है।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो हमने इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग के बारे में नहीं सीखा है।
हम्म।
ज्यादातर जो indicators होते हैं ना वो लैगिंग indicators होते हैं। लैगिंग का मतलब होता है वो फॉलो प्राइस को ही करते हैं।
ठीक है। अच्छा।
सुपर ट्रेंड भी प्राइस को ही फॉलो कर रहा है।
हम्म।
तो एमएसीडी हो गया, सुपर ट्रेंड हो गया, आरएसआई हो गया, सब प्राइस को फॉलो करते हुए चलते हैं। एक ऐसा इंडिकेटर है जो प्राइस को फॉलो नहीं करता, वो सुबह से बना हुआ होगा और वो बनता है पिछले दिन के डेटा से, तो वो आपको ऑटोमेटिकली डिमांड और सप्लाई जोन बताता है।
अच्छा। हम्म। अच्छा। ठीक है।
उस इंडिकेटर का नाम है पिवट पॉइंट्स। पिवट पॉइंट्स, और हम स्टैंडर्ड यूज करने वाले हैं, ठीक है। लोग इसकी सेटिंग्स चेंज करते हैं, ये पिवट पॉइंट्स लग गए।
ठीक है।
अब ये वाला मैं सेम ही है तो मैं हटा देता हूँ, एक तो लगा लिया। अब ये देखो मार्केट ने एग्जैक्ट विभू कहाँ से रेजिस्टेंस लिया, एग्जैक्ट उस लाइन से, are to से।
हम्म।
अभी के लिए वो रेजिस्टेंस है हमारे लिए, मार्केट ने ये रेजिस्टेंस ले लिया है और मार्केट ने इस रेजिस्टेंस को जब तोड़ा तो हमें ये पता होता है कि मार्केट नेक्स्ट रेजिस्टेंस पर जाने की कोशिश करेगी।
हम्म, ठीक है। हम्म। हम्म, ठीक है।
तो एक रेजिस्टेंस तोड़ने के बाद दूसरे रेजिस्टेंस पे जाने की मार्केट कोशिश करती है।
हम्म।
एंड ये जो पिवट पॉइंट्स है सबके लिए होता है, जैसे H D F C bank पर भी लगाऊंगा तो H D F C bank ने are to तोड़ दिया है, ठीक है।
हम्म, ठीक है।
अब देखो are to पे ही आके दोबारा से सपोर्ट लिया है, तो यहां से अब इसके लिए पूरा आसमान खाली है, आर थ्री तक जा सकता है ये।
हम्म। हम्म।
और अगर are to तोड़ के नीचे आ गया तो आर वन तक जा सकता है।
हम्म, ठीक है।
सेम ये रिलायंस, इसकी बात कर लो, देखो इसने पिवट पे जाके सपोर्ट लिया, तो ये हमारे को ऑटोमेटिकली सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लेवल्स प्रोवाइड करता है पिवट पॉइंट्स।
हम्म। ठीक है।
कुछ लोग इसकी सेटिंग चेंज करते हैं और सेटिंग चेंज करने के बाद यहां पर देखो क्या है, ट्रेडिशनल है, एक होता है फिबोनाची लेवल्स।
अच्छा।
अभी मैंने आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट के बारे में नहीं बताया है, वो हम बाद में समझेंगे।
हम्म।
सो ये अब चेंज होके ये फिबोनाची लेवल्स हो गए।
ठीक है।
कुछ लोग कहते हैं फिबोनाची इज मोर एक्यूरेट। आप लोग फिबोनाची को प्लॉट भी करते हो, कैसे प्लॉट करते हो? ये रहा फिबोनाची रिट्रेसमेंट। मार्केट नीचे से ऊपर गया, ठीक है, नीचे से ऊपर तक गया,
हम्म। हाँ।
तो कितना नीचे तक आ सकता है ये फिबोनाची बताता है।
ठीक है।
तो मार्केट नीचे से मैंने ऊपर तक लिया, तो अभी ये जो, अ, रिट्रेसमेंट ले रहा है 0.236 के लेवल पे ले रहा है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर अच्छा माना जाता है कम से कम जो रिट्रेसमेंट हो 0.382 का हो या 0.5 का हो, ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं। अगर यहाँ तक मार्केट आ गया तो आप एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हो।
हाँ। अच्छा।
यहाँ पे बाइंग का बनाना कुछ एक्यूरेट नहीं है, इसका मतलब होता है ट्रेंड तो ऊपर ही चल रहा है, बट कितना नीचे जा सकता है।
ठीक है।
तो हम एक रिट्रेसमेंट आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं फिबोनाकी से।
हम्म, ठीक है।
अब ये फिबोनाकी एक बड़ा साइंटिफिक चीज़ है, इसके बारे में हम बाद में समझेंगे, ठीक है। This is science. Nature भी फिबोनाकी नंबर्स को फॉलो करता है।
अच्छा।
देखो मैं सिर्फ गूगल पे जाके फिबोनाकी नंबर्स देखता हूँ, ठीक है। फिबोनाकी सीरीज इन नेचर, ठीक है, ये देखो। तो इसके अंदर इसका जो सीक्वेंस होता है, जो नंबर्स होते हैं, वो कुछ इस तरीके से होते हैं। इसका मतलब क्या होता है, one plus one two, two plus one three, three plus two five, five plus three eight, eight plus five thirteen, ये होती है फिबोनाकी का सीक्वेंस।
हम्म। हम्म। ठीक है।
आप लास्ट वाले नंबर को प्लस करते जाते हो एंड सो ऑन।
हम्म।
सो ऐसा बोला जाता है कि नेचर भी इसी सीक्वेंस को फॉलो करता है। जो फ्लावर के अंदर पेटल्स होते हैं वो भी फिबोनाकी सीक्वेंस के अकॉर्डिंग होते हैं।
अच्छा।
अगर आप कोई रोज का पत्ता देखोगे, मतलब पेटल्स निकालोगे रोज के, तो आपको वो फिबोनाकी सीक्वेंस में मिलेंगे।
हम्म। अच्छा।
तो इनफैक्ट जो पाइनएप्पल के ऊपर वो जो स्पाइक्स होते हैं ना, वो भी फिबोनाकी सीरीज में होते हैं।
हम्म।
सो ये फिबोनाकी का एक मतलब ये जो नेचर है इसे फॉलो करता है, जैसे हमने बोला फ्लावर पेटल्स, तो कंसिस्टेंसी उसी के अकॉर्डिंग आती है, ठीक है।
ठीक है।
तो ये कहने का मतलब क्या है, ये गोल्डन रेशियोज Stock market में भी वैलिड है,
ठीक है।
ठीक है। तो अभी हमने ये इसलिए आपको समझाया है क्योंकि हमने पिवट लगाया है।
हम्म।
ये प्राइस को फॉलो नहीं करते, ये जब मार्केट खुली थी तो ऑटोमेटिकली बन चुके थे।
अच्छा। ठीक है।
तो यहाँ पर आपको पिवट जहां से मतलब बिल्कुल बेस हो गया, इसके ऊपर रेजिस्टेंस वन, तो मार्केट यहाँ से शुरू हुई, उसने रेजिस्टेंस वन को तोड़ा, कहाँ तक जाएगी रेजिस्टेंस टू, रेजिस्टेंस टू को तोड़ा तो कहाँ तक जाएगी रेजिस्टेंस थ्री, अगर रेजिस्टेंस थ्री को तोड़ती है तो फिर रेजिस्टेंस फोर, हाँ तो तो टॉप ही है, रेजिस्टेंस फोर तो होना चाहिए।
हम्म। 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 है ही नहीं।
ये ये क्या है, इसमें कहाँ गए? अच्छा फिबोनाकी में नहीं है, फिबोनाकी में नहीं है, फिबोनाकी सीक्वेंस में नहीं होगा, ट्रेडिशनल में मिल जाएगा। हाँ ट्रेडिशनल में मिल जाएगा, ठीक है।
अब पाँच छः उसमें तो।
हाँ उसमें तो होते हैं, उसमें पाँच तक होते हैं, छः तक नहीं होते हैं, ठीक है।
ठीक है।
तो मैंने कहा है ही नहीं तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। वो फिबोनाकी सीक्वेंस है, वो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम दोबारा से फिबोनाकी पे आ जाते हैं। सो अब इसके अकॉर्डिंग हम ट्रेडिंग कैसे करते हैं?
हम्म।
अच्छा, अब ज़्यादातर जो traders हैं ना विभू, वो थोड़े से इंक्लाइंड हो गए हैं जीरो डी टी की तरफ।
अच्छा।
जीरो डी टी का मतलब हो गया जैसे कि फिन निफ्टी की आज एक्सपायरी, आज ट्यूसडे हनुमान जी का दिन है, तो आज एक्सपायरी है फिन निफ्टी की।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब फिन निफ्टी ने आर टू तो तोड़ा बट वो आर थ्री तक गया ही नहीं है, ठीक है, आर थ्री तक नहीं गया है।
हम्म।
और ये हमारा are to है, अब हमें एनालिसिस तो अपनी ही करनी पड़ेगी।
हम्म।
हमें क्या लगता है, हमें क्या दिख रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम ट्रेड्स लेते हैं, ठीक है? तो अब मैंने आपको एक तो यहाँ पर इंडिकेटर बताया है, मैं एक एक करके ही चलूँगा indicators पे।
हम्म। ठीक है।
तो एक एक indicators को पहले डिटेल में हम समझने की कोशिश करेंगे। अभी विभू ये कहाँ तक गिर सकता है?
Are to तक?
Are to तक। अगर are to तोड़ेगा और इसके नीचे क्लोजिंग देगा तो आर वन तक जाएगा, ठीक है?
हम्म। हम्म ठीक है।
अभी नहीं तोड़ा है, ये रिट्रेसमेंट हो सकता है या आर थ्री तक जा सकता है।
हम्म।
इस तरीके से हम पिवट को यूज करते हैं।
अच्छा।
अब आ जाते हैं जो आपने दूसरा इंडिकेटर बोला था, दैट इज सुपर ट्रेंड, ठीक है?
हम्म।
ये आ गया आपका सुपर ट्रेंड। ये हमें ट्रेंड आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। मैं इसकी भी सेटिंग चेंज करता हूँ, मैं 10 को यूज़ नहीं करता, लेंथ मैं 20 की रखता हूँ, फैक्टर 2 का रखता हूँ, जिससे सुपर ट्रेंड मेरा थोड़ा पास आ जाता है।
अच्छा।
तो क्या सुपर ट्रेंड भी उसी लेवल के आसपास बोल रहा है?
हाँ।
अगर मैं बैंक निफ्टी देखूं तो बैंक निफ्टी अभी कहां पर खड़ा हुआ है? सुपर ट्रेंड पर ही।
सुपर ट्रेंड पे ही है।
अगर इसके नीचे क्लोजिंग दे देगा तो ट्रेंड रिवर्सल, रिवर्सल के साइन दे रहा है वो।
ठीक है।
अच्छा, मुझे एक चीज़ और दिखती है, अब लोगों की एनालिसिस कुछ भी हो सकती है, मेरी एनालिसिस कहती है कि ये जो 950 का लेवल है वही 940 के आसपास ही आ गया।
हम्म।
इसके नीचे मार्केट नहीं जानी चाहिए, वरना ट्रेंड तब जाके मैं बोलूँगा चेंज हो गया है या साइडवेज हो गया है। फिर ये आज का हाई कंफर्म हो जाएगा, ठीक है।
हम्म ठीक है।
अब हम थोड़ी सी ओ आई एनालिसिस भी करते हैं, जितना सब कुछ सीखा है सब साथ में मिला के एनालिसिस होगी, ठीक है।
हम्म।
अब ओ आई को देखकर आप बताओगे आपको मार्केट कहाँ दिखती है, क्या दिख रही है विवो मार्केट?
ये तो निफ्टी है फिर निफ्टी सॉरी।
हाँ तो आज एक्सपायरी उसी की, चलो बताओ क्या दिख रही है मार्केट ओ आई के हिसाब से?
तेईस दो सौ।
क्या है तेईस दो सौ पे?
तेईस दो सौ पे रेट बढ़ा है।
ब्लू बड़ा है, रेड बड़ा है? रेड बड़ा है,
हाँ तो तेईस दो सौ से नीचे नहीं आनी चाहिए।
नहीं आनी चाहिए, ठीक है, बट वो अभी आ चुकी है, 197 पर है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी, हाँ आसपास है।
हाँ। अच्छा ठीक है। आसपास ही है मतलब।
यहाँ पर क्या दिख रहा है? सॉरी, फिन निफ्टी में चेंज इन हुआ है। अब क्या दिख रहा है?
चेंज इन वाई भी तेईस दो सौ दिख रहा है।
तेईस दो सौ दिख रहा है, मतलब अगर तेईस दो सौ के नीचे जा रहा है वी कैन बी बुलिश.
हाँ। हम्म। अच्छा।
तेईस दो सौ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है।
हम्म।
अब हम बात करते हैं मैक्स पेन कहाँ दिख रहा है?
मैक्स पे तेईस दो सौ।
तेईस दो सौ दिख रहा है, तो मार्केट मैक्स पेन के आसपास आ गई है।
ठीक है। हम्म।
अब दो चीज़ें हम कर सकते हैं, 200 के नीचे से तेजी खेल सकते हैं अगर हमें तेजी दिख रही है तो।
हम्म। हम्म ठीक है।
तेजी अब सिर्फ हम फिन निफ्टी को देख के नहीं खेलेंगे। मैं अगर फिन निफ्टी में trade कर रहा हूँ या बैंक निफ्टी में trade कर रहा हूँ तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है H D F C bank को भी देखना। ये जो चीज़ें बता रहा हूँ ना मैं आपको, ये रियल ट्रेडिंग है, ठीक है। इसे ये सारी चीज़ें देख के ही ट्रेडिंग का आप अनुमान लगाएंगे। जब मैं H D F C bank पे जा रहा हूँ, मेरा अनुमान था सत्रह सौ जाएगा, इसने सत्रह सौ का लेवल टच किया था एग्जैक्ट।
हम्म।
ये ये देखिए ऑलमोस्ट सत्रह सौ का लेवल सत्रह सौ का लेवल टच किया, अपने वो कहाँ पर है?
हम्म ठीक है।
अभी अपने आर थ्री वाले जोन पर ही है।
हम्म।
ठीक है, वहीं पे बैठा हुआ है, कहीं नहीं गया हुआ। और फिबोनाकी में आर थ्री वो सुप्रीम है। अब हम रिट्रेसमेंट की ही बात कर सकते हैं कि ये वापस घूमेगा तो कहाँ से घूमेगा। ठीक है तो हम indicators को भी यूज़ कर रहे हैं। सो ये भी हमें अभी अपने डिमांड जोन पर दिख रहा है।
हाँ।
ठीक है, अब क्या है विभू, आपको जो डिसीजंस लेने हैं ना, वो बहुत सारी चीज़ों को देखकर लेने बहुत ज़रूरी हैं।
हम्म।
ठीक है, अब ये क्या है, इसने डाउन ट्रेंड यहाँ पर, अब ये डाउन ट्रेंड दे रहा है कि अब ये डाउन ट्रेंड अगर क्लोजिंग दे देगा तो डाउन ट्रेंड कंफर्म हो जाएगा कि नीचे की तरफ़ आ रहा है।
हम्म। हम्म।
बट हमें दिख रहा है कि भैया यहाँ पे अगर मैं नीचे के लिए trade लेता हूँ तो यहीं से घूम सकता है।
हम्म ठीक है।
तो अगर मैं नीचे के लिए trade लूँगा तो इसके बाद ही लेने की कोशिश करूँगा, उससे पहले नहीं लूँगा।
हम्म।
उससे पहले सिर्फ़ सुपर ट्रेंड पे मुझे भरोसा नहीं है।
हम्म, ठीक है।
ठीक है, और पिवट को मैंने इसीलिए लगाया कि मैं मल्टीपल कंफर्मेशन लूँ। फिन निफ्टी को अगर मैं जाके देखता हूँ, फिन निफ्टी का भी यहीं पर सपोर्ट है और 200 पे हमें दिख रहा है कि स्ट्रॉन्ग क्या है,
सपोर्ट है।
सपोर्ट है। तो एक काम हम कर सकते हैं, अगर हमें आज trade करना है, कहाँ तक वो पहुंचेगा?
हम्म।
Are to तक, और
are three अभी तो आर थ्री तक जा सकता है ना ऊपर।
ऊपर के लिए आर थ्री जा सकता है।
हाँ।
और अभी अगर हमें ओवरऑल बुलिश सिनेरियो लगता है तो हम trade बना सकते हैं किस चीज़ की, कि नीचे से ऊपर के लिए, बट हम करेंगे सेफ ट्रेडिंग ही।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो अब हम समझते हैं कि हमारे पास बुलिश अगर हमें trade बनाना है तो हमारे पास ऑप्शंस क्या-क्या होते हैं।
हम्म ठीक है।
ठीक है, तो अगर मैं फिन निफ्टी में trade करना चाहता हूँ तो बुलिश के लिए देखो मैं कॉल खरीद सकता हूँ।
हम्म।
आज एक्सपायरी है, ठीक है, तो जो कॉल ऑप्शन का रेट है वो बहुत सस्ता है, बट मुझे तेजी कितनी दिख रही है ये इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म। ठीक है।
बट यहाँ पे 46 है, मतलब 46 पॉइंट तो यहाँ से बढ़ना ही पड़ेगा।
हम्म।
वो देखो 207 पे फिर आ गई, 200 से ऊपर आ गई। बट वो मैं trade तभी बनाऊंगा जब 200 के नीचे होगी। ठीक है, दूसरा मैं पुट बेच सकता हूँ, बट मैं नेट पुट शॉर्ट नहीं करना चाहता, और कल हमने समझा था बुल पुट स्प्रेड हम बना सकते हैं।
ठीक है। हम्म। हम्म।
ठीक है, अब बुल पुट स्प्रेड जो हम बनाते हैं इसमें हमारे पास थोड़ी सी सेफ्टी होती है। अब हम एक और काम कर सकते हैं, बुल पुट को एडजस्ट कर सकते हैं। एडजस्ट कैसे, मैं तेईस दो सौ की जगह अगर तेईस एक सौ पचास बेचूं तो ये थोड़ा सा मुझे और सेफ्टी दे रहा है, मेरा ब्रेक इवन और नीचे आ गया वो।
हम्म। ठीक है।
और मैं अगर यहाँ पर चाहूँ तो जो बाय कर रहा हूँ मैं उसे और कम कर सकता हूँ।
हम्म, ठीक है।
ठीक है, मुझे यहाँ पर देखना, मुझे यहाँ पर मैक्सिमम प्रॉफिट आना चाहिए। तो हमें देखना है कि कहाँ पर हमें मैक्सिमम प्रॉफिट आ रहा है। हमें यहाँ मैक्सिमम प्रॉफिट आ रहा है 2.3%।
हम्म।
तो 2.3% is the max profit which I can get in this trade. ठीक है, अब आपके सामने हम यहाँ पर कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं।
ठीक है।
मान लो मैं 10 लॉट सेलेक्ट करता हूँ, 10 लॉट सेलेक्ट करता हूँ।
हम्म।
अब कोई कहेगा यार यहाँ पे तो सिर्फ 5000 आने के हैं और 75,000 लगभग जाने के हैं, तो क्या हमें trade करना चाहिए?
हम्म।
कर लेना चाहिए।
करना चाहिए, क्योंकि सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड हम देंगे थोड़ी।
हाँ बट और हमारा वो भी ज़्यादा है प्रोबेबिलिटी भी ज़्यादा है अर्निंग की।
प्रोबेबिलिटी तो यहाँ पे सेवेंटी सेवन परसेंट है।
हाँ।
बट पॉइंट यहाँ पर ये है, हम अगर पाँच हज़ार कमाने जा रहे हैं मार्केट से तो हम लगभग इतना ही लॉस लेंगे।
हम्म। हम्म। हाँ।
हम सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड का लॉस नहीं लेंगे।
हम्म।
I am still waiting ये दो सौ के नीचे है तभी मैं trade बनाऊँ।
ठीक है।
ये दो सौ चार है, अभी trade नहीं बनाएँगे। ठीक है, दो सौ के नीचे ही trade बनाएँगे, क्योंकि हमने ऑब्जर्वेशन वही किया है अभी।
हम्म।
ठीक है तो दो सौ के नीचे हम trade बनाते हैं तो हमारी प्रोबेबिलिटी है कि हम पैसे बनाएँगे। ठीक है, कितने लॉट से trade मारे वो चलो अभी दस लॉट से trade मारते हैं, ठीक है, दो सौ आ गया। दो सौ के नीचे आता है तो मैं trade पे जाता हूँ, ठीक है, ओके। ये मैंने जाके एक trade मार दिया आपके सामने, ओके।
हम्म ठीक है।
अब ये मेरे पास यहाँ पर आ भी जाएगा, एक सेकेंड, मेरे जितने भी सौदे हैं वो अलग देखेंगे। अब देखो मैंने बीस रुपये का ऑप्शन सेल किया है, बाय भी किया है, ये रहे दोनों ट्रेड्स, ठीक है। ये बाय है, ये सेल है, बीस रुपये का सेल है, चार रुपये का बाय है।
हम्म। हम्म ठीक है।
मेरा कमाने के लिए मैक्सिमम कितना पैसा था यहाँ पर?
पाँच हज़ार पचपन सौ।
अब देखो मेरी एग्जैक्ट ट्रेड यहाँ पर दिखेगी अलग से, ये बैंक निफ्टी है और ये रहा फिन निफ्टी।
हाँ।
तो मुझे छः हज़ार रुपये मैक्सिमम इस सौदे में आएगा, तो मैं छः हज़ार रुपये के आसपास का ही लॉस लूँगा।
ठीक है। ठीक है।
इससे ऊपर का मैं लॉस लेने के लिए आज बिल्कुल भी रेडी नहीं हूँ, मेरा कोई मूड नहीं है छः हज़ार रुपये से ऊपर मार्केट को देने का। ऑल्दो वो मेरा मैक्स लॉस से दिखा रहा है।
हम्म ठीक है।
अब देखो मैं इसमें ओपन इन बिल्डर करूँगा तो एग्जैक्ट जो मेरी trade है वो ये है, ठीक है। अब हम कहाँ तक सेफ हैं? हम यहाँ तक सेफ हैं 150 तक। ऑल्दो हमारा ब्रेक इवन 134 तक का है, मतलब 134 पर भी मार्केट बंद हो जाती है तो हम नो प्रॉफिट नो लॉस पे निकल जाएंगे, और डेढ़ सौ के ऊपर तो पूरा ही पैसा आएगा।
हम्म ठीक है। हाँ। ठीक है। ठीक है।
अगर 150 पे क्लोज होती है तो पूरे के पूरे छः हज़ार दो सौ रुपये जो दिखा रहा है वो छः हज़ार दो सौ रुपये आएंगे, ठीक है।
ठीक है।
हमने ये trade इसलिए बनाया है क्योंकि हमने ओ एनालिसिस करी है।
हम्म।
अब एक चीज़ मैं आपको आज बताता हूँ, ये जो सुपर ट्रेंड है, ठीक है, लोग सिर्फ सुपर ट्रेंड के बेसिस पे कभी भी trade करते हैं, ठीक है।
हाँ। अच्छा।
इसमें मेरी एक स्ट्रैटेजी है, हाँ मेरी एक अपनी स्ट्रैटेजी है जो कई बार बायर्स को भी काफ़ी फ़ायदा देती है।
खाली सुपर ट्रेंड पे।
अगर आप दो ढाई बजे के बाद सुपर ट्रेंड रिवर्सल पे trade लेते हो, सुपर ट्रेंड रिवर्सल मतलब ट्रेंड चेंज हो रहा है, तो अगर मान लो ये डाउन ट्रेंड होता और ढाई बजे एकदम से बुलिश ट्रेंड दिखा रहा है, प्लस एक और इंडिकेटर देता हूं मैं आपको एम ए सी डी, ये सारे अब ये वाले जो है ना सारे प्राइस बेस्ड है, मतलब ये जो indicators हैं ये आपको लेट सिग्नल देते हैं, ये फॉलो करते हैं प्राइस को, पिवट नहीं करता।
हम्म। ट्रेंड चेंज हो रहा है। हाँ ठीक है। हाँ। हम्म। ठीक है। अच्छा।
पिवट तो स्टैंडर्ड बताता है, नहीं मोमेंटम एम ए सी डी जो होता है ये डाइवर्जेंस बता रहा है, ठीक है।
तो मोमेंटम बताता होगा ना। अच्छा।
एम ए सी डी की फुल फॉर्म क्या होती है वो?
Moving average convergence divergence ठीक है?
ठीक है।
सो जो एम है ये भी प्राइस को ही फॉलो कर रहा है। अगर एकदम से प्राइस बढ़ेगा तो ये क्या होगा, यहाँ पर जो ब्लू लाइन होती है ना, जब ये इंटरसेक्ट करती है रेड लाइन को काटती है नीचे से तो बुलिश होता है।
ठीक है। हम्म। ठीक है।
और जब ये ऊपर से काटती है तो ये सिग्नल देता है बेरिश सिग्नल।
ठीक है।
तो इसने यहाँ पर क्रॉस ओवर किया, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर जाके इसने ऊपर से ब्लू लाइन ने क्रॉस ओवर किया किसे, रेड लाइन को।
हम्म। रेड लाइन को।
तो ये इसे बोलते हैं कि ये बेरिश सिग्नल हो गया।
ठीक है।
प्लस इसके अंदर नीचे आप देख सकते हो ये एक हिस्टोग्राम आ रहा है, ये green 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 bars है, ये रेड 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 है, तो रेड बढ़ रहा है, इसका मतलब यही होता है कि भाई ये एक तरीके से बेरिश दिखा रहा है।
हम्म। हाँ। बेल ठीक है।
बट इसका डाइवर्जेंस भी देखते हैं। अब जैसे इसके हिस्टोग्राम्स के बार छोटे होते चले जाएंगे रेड के, और एक आधा ग्रीन आ गया तो ये फिर से एक डाइवर्जेंस दिखाएगा ऊपर के लिए।
हाँ। हम्म। अच्छा।
अच्छा, जो हमने trade बनाया ना विभू, वो हमने जैसे कल वीडियो में बताया था कि हम एक क्रेडिट स्प्रेड कर रहे हैं।
हम्म।
This is a credit spread strategy.
हम्म ठीक है।
टाइम के साथ साथ भी हमें पैसा आएगा। तो अभी हुआ कुछ नहीं है, मार्केट तो वहीं की वहीं है।
हम्म।
अब हम देखते हैं हमारे trade में क्या चल रहा है। कोई बात नहीं, दो सौ रुपये आ रहे हैं, दो सौ तीन सौ रुपये आ रहे हैं, हुआ कुछ नहीं है। फिर निफ्टी में कोई खास मूवमेंट नहीं आई है, कोई ऐसे नहीं पचास पॉइंट बढ़ गई है, बट टाइम बीतने पर भी यहाँ पे पैसे बढ़ते चले जाएंगे।
हम्म। ठीक है।
ठीक है, तो आप क्योंकि आज एक्सपायरी है, इस ऑप्शन को जीरो होना है, बीस रुपए को जीरो होना है।
हम्म। हाँ ठीक है।
ठीक है, तो इसलिए हमने ये trade किया है। अब इसमें क्या होता है, इसमें और नेक्ड में क्या फर्क होता है? नेक्ड का मतलब होता है कि मैंने ये चार रुपए का क्यों खरीदा, इसमें तो लॉस ही होना है, ये चार रुपए का तो जीरो ही होना है।
हाँ इसमें लॉस होना है।
अगर मार्केट में कोई बड़ा स्पाइक आ जाता है, कभी-कभी मार्केट में ऐसे स्पाइक्स आते हैं कि मार्केट एकदम से बिना किसी बात के एक परसेंट गिर गई, तो एक्सपायरी पर उसमें गामा ब्लास्ट आ जाएगा और मेरा बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ। बहुत बड़ा हो जाएगा।
तो मेरा बहुत बड़ा लॉस ना हो इसलिए उसे लेते हैं।
ठीक है।
बट वो तो सेवेंटी टू थाउजेंड का है, वो ह्यूज है।
हम्म।
बट सेवेंटी टू थाउजेंड से पहले एक ब्लू लाइन होती है वो, जो मैंने बोला था कि वो दिखाती है कि क्या होगा। तो एकदम से नहीं गिर जाएगा, यहाँ पे भी गिर गया तो मैक्स लॉस मुझे मेरी आंखों के सामने चल रहा होगा।
हाँ। हाँ ठीक है।
ठीक है, अगर वो छह की जगह बारह भी एकदम से दिखाएगा तो मेरे को एकदम से कॉशियस होना है कि ये क्या हो गया। तो देखो बारह हजार का लॉस कब आएगा, बारह हजार का लॉस तब आएगा जब यहां से फिन निफ्टी लगभग सौ पॉइंट गिर जाए।
हम्म। हम्म। ठीक है।
तो सौ पॉइंट तो गिरेगी तो आंखों के सामने गिरेगी ना, आधा परसेंट से ऊपर, आधा परसेंट हो गया मतलब वो फिन निफ्टी के लिए मोटा मोटा, तो जीरो पॉइंट फोर परसेंट का फॉल है वो, तो वो आंखों के सामने होगा तो हम उसे मैनेज कर सकते हैं।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म ठीक है।
और अगर फिन निफ्टी ऊपर जाएगी तो वेल एंड गुड है, इस वाली trade में तो हम पैसा बनाएंगे एटलीस्ट।
हम्म।
ठीक है, एटलीस्ट क्यों बोला, क्योंकि जो बैंक निफ्टी में ट्रेड्स हैं वो अलग है, वो मेरे कुछ ये ट्रेड्स हैं।
हाँ ठीक है।
ठीक है, इस ये इस रेंज के अंदर मुझे पैसे आएंगे, बट ये एक्सपायरी तक आएंगे कल तक।
हम्म। कल तक।
तो आज ऑब्वियसली यहाँ पे छः परसेंट पूरे नहीं आने, वो आने एक दो परसेंट आ गए तो मेरे लिए बहुत है, दो परसेंट इज ह्यूज. ठीक है, anyways we are still waiting. थोड़ी सी देखो हल्का सा भी फिर निफ्टी ऊपर जाएगा तो ये पैसे देगा, देखो दे रहा है तेरह सौ रुपये दे रहा है।
ठीक है? तो अब हमने ये जो सारी एनालिसिस करी, इसमें हमने अभी तक क्या क्या किया उसे हम एक बार समराइज करते हैं। हमने एक पिवट पॉइंट सीखे जो प्राइस को फॉलो नहीं करते, वो चेंज नहीं होंगे, वो जो बने वो बने।
हम्म। ठीक है। हाँ वो चेंज नहीं होंगे। हम्म।
एक हमने सुपर ट्रेंड सीखा जो हमें ट्रेंड को कैप्चर करना सिखा रहा है, ठीक है?
ठीक है।
सुपर ट्रेंड के साथ जब एम ए सी डी कंफर्मेशन दे तो मैं इसमें और भी चीज़ें ऐड ऑन है, ब्रह्मास्त्र की मैंने और वीडियो बनाई हुई है तो आई बटन पर लिंक आप जाके देख सकते हो।
हम्म।
तो जो ब्रह्मास्त्र टाइप के trade आते हैं, जैसे कि ये trade था जहां पर एम ए सी डी भी बदल रहा है और सुपर ट्रेंड भी बदल रहा है,
ब्रह्मास्त्र में आपने एक वी वैप के वो भी था ना?
वी वैप भी बताया है, पी सी आर भी बताया है, तो उसमें मल्टीपल चीज़ें हैं, इसीलिए इस वीडियो में कवर नहीं कर रहा, वरना बहुत बड़ी हो जाएगी।
हाँ। अच्छा। ठीक है।
तो दो किसकी, इसकी मैं स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड रखता हूँ, स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड इसकी कोई सेटिंग चेंज नहीं है, ठीक है।
इसकी कोई सेटिंग नहीं है? एम एस सी डी की। ठीक है।
तो यहाँ पर जब इस तरीके से चेंजेस आते हैं, बट इसकी जो एक्यूरेसी है ना विभू, वो आपको तभी ज़्यादा मिलेगी जब आपको थोड़ी सी मार्केट की समझ होगी।
हम्म। अच्छा।
अगर आप सिर्फ इसी पे trade लोगे तो आपकी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट की आएगी। और इसके साथ मैं सेलिंग रिकमेंड करता हूँ, ना कि बाइंग, क्योंकि अगर इतने पूरे ट्रेंड के साथ आप बैठे हुए थे तो सेलिंग में तो आपने पैसे बना लिए, बट बाइंग में हो सकता है आपने उतने पैसे नहीं बनाए।
अच्छा। हम्म। हाँ। हम्म।
तो मैं तो इंट्रिंसिकली एक सेलर ही हूँ, तो इसलिए मैं उसे रिकमेंड करता हूँ, बाकी लोगों की मर्जी है। हमने यहाँ पर सुपर ट्रेंड को समझा, जो ट्रेंड के साथ हमें बताता है जब तक ट्रेंड चल रहा है we should be with the price trend.
हम्म।
अब देखो बैंक निफ्टी में क्या हुआ, उसने दिखाया नीचे के लिए, बट मैंने क्या नीचे के लिए एंट्री ली, इसलिए मैं सिर्फ सुपर ट्रेंड को फॉलो करना रिकमेंड नहीं करता कि आपने तो देखा इसने तोड़ा और तोड़ते, हाँ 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 तो, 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 तो इसी यार ये तो है ही ना।
ठीक है। नहीं। उसने तो यहाँ भी दिखाया था वैसे एम एस सी डी पे।
अब कोई बोले अरे इसने ये भी तोड़ दिया, अरे पुष्कर सर ने बोला ये भी, तो यार देर आर मल्टीपल थिंग्स जो देखनी चाहिए।
हाँ। हम्म, ठीक है।
अब इसमें आप एसएल क्या लोगे, बात तो ये भी है ना, अगर आपने trade लिया तो एसएल क्या है।
जितना वो तो सेंसिबल पे जाके चेक कर सकते हैं ना कि जितना हम लेने जा रहे हैं उतना ही रख लेंगे।
हाँ तो वो मार्केट अगर ऊपर तेज भाग गई तो नुकसान दे देगी। तो इसीलिए आपको थोड़ी सी एनालिसिस आनी चाहिए, प्राइस एक्शन आना चाहिए, ओ आई एनालिसिस आनी चाहिए। इसीलिए मैं इतना टाइम लेके वीडियोस बना रहा हूँ कि आप भी सीखो और लोग भी सीखें।
हम्म ठीक है।
पॉइंट यहाँ पर ये नहीं है कि पैसे कितने बनेंगे, पैसे तो बन ही जाएंगे if you know the right things, if you will follow the right system.
हम्म।
देखो मेरे को दो चीज़ें समझ आई है, पैसे और बॉडी डिसिप्लिन से बनती है, ठीक है, ये डिसिप्लिन से बनती है।
हम्म ठीक है।
अगर मेरे को पैसे बनाने हैं Stock market के अंदर तो डिसिप्लिन को फॉलो करना पड़ेगा। अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट में गई
हम्म।
तो मुझे लॉस बुक करना है, मतलब लॉस बुक करना है।
हम्म ठीक है।
मैं कमाने छह हजार जाऊंगा और देके साठ हजार आ जाऊंगा, तो दस बार प्रॉफिट में भी वो कवर नहीं होगा।
हम्म।
आप समझ रहे हो? और साइकोलॉजी जाएगी अलग। तो अगर लॉस हो रहा है तो लॉस लो, जिस दिन प्रॉफिट आना होगा मार्केट पूरा प्रॉफिट देगी।
हम्म ठीक है। ठीक है।
हम कितने भी गलत हो सकते हैं बट हम फिफ्टी परसेंट गलत नहीं हो सकते, क्योंकि ये तो अगर आप आंख बंद करके भी कॉल और पुट भेज दोगे, या तो कॉल भेज दोगे या पुट भेज दोगे, तो फिफ्टी परसेंट तो चांसेस है ही ना मार्केट आपके फेवर में जाएगी।
हम्म। हम्म ठीक है।
तो ये तो बिल्कुल गधा भी कर सकता है। तो एनालिसिस करने का क्या फायदा है, कम से कम साठ सत्तर परसेंट तो ठीक हो।
अगर साठ सत्तर परसेंट ठीक हो तो पैसा बनेगा, बट डिसिप्लिन रहना है, ठीक है।
ठीक।
तो हमने पिवट पॉइंट को समझा, एमएससीडी को समझा, सुपर ट्रेंड को समझा। मैंने रिकमेंड किया कि आप जाके क्या कर सकते हो, आप जाके ब्रह्मास्त्र वाली स्ट्रैटेजी को भी देख सकते हो।
हम्म।
बाइंग में शॉर्ट पीरियड के लिए मोमेंटम कैप्चर करने के लिए अच्छी स्ट्रैटेजी है, बट लॉन्ग टर्म में बड़े कैपिटल से ट्रेड करना फिर सब कुछ सीखना पड़ेगा, ठीक है।
ठीक है। ठीक है। बट इसमें एसएल रखेंगे क्या?
किसमें?
अगर ये आपका ये सुपर ट्रेंड और ये एमएससीडी देख के चलें।
जब मैंने वो वाला बताया था तो सुपर ट्रेंड को ही एसएल रखना पड़ेगा, बट वो ब...
जैसे ही सुपर ट्रेंड टूटा।
नहीं नहीं, ये ऊपर के लिए रिवर्सल दिया था मैंने, रिवर्सल की स्ट्रैटेजी है वो, और वो जनरली काम करती है जब डेढ़ दो बजे के बाद वाला मोमेंटम कैप्चर करते हो कि वहाँ से रिवर्सल आ रहा है मार्केट में।
अच्छा। अच्छा।
मार्केट गिर रही थी, गिर रही थी, गिर रही थी, गिर रही थी, और जनरली नीचे से ऊपर के अच्छे ट्रेड बनते हैं जनरली, ठीक है।
ठीक है। हम्म। अच्छा।
तो गिर रही थी, गिर रही थी, गिर रही थी, और ढाई बजे एकदम से आपको दिखा यार सुपर ट्रेंड चेंज हुआ, एमएससीडी चेंज हुआ।
हम्म।
अब आपका छोटे से एसएल के साथ आप ट्रेड करते हो तो वहां से अगर एक क्विक मोमेंटम मिलता है तो क्विक मोमेंटम में पैसा बनता है, ठीक है।
अच्छा एक दो परसेंट का। ठीक है।
तो अब देखो अभी वाली ही ट्रेड ले लेते हैं, अगेन 200 के आसपास ही आ गई है, बायर को फायदा नहीं होगा, हमें कुछ तो मिल ही रहा है, पाँच सौ रुपये तो अभी भी आ रहे हैं, चार सौ पाँच सौ रुपये।
हाँ। हाँ ठीक है मिल रहा होगा हमें। हम्म।
तो जबकि कोई भी आप ये देखो मूवमेंट ही नहीं आया, वो 200 पे अटका हुआ है, मूवमेंट नहीं आया, बट टाइम के साथ थीटा आपके फेवर में है, इसीलिए मैंने इसे सेफ स्ट्रैटेजी बोला था।
हाँ। हम्म। हम्म ठीक है।
अब जो हम सीखते जा रहे हैं उसे हम कंबाइन करते चले जाएंगे। तो आज हमने indicators के बारे में समझा है, हमने पिवट के बारे में समझा, सुपर ट्रेंड, एमएससीडी और ऑप्शन के अंदर जब हमने ट्रेड मारी है, एक्सपायरी पर ट्रेड करना है, व्यू राइट रख के ट्रेड करना है, और फाइनली मैंने आपको बताया कि आप क्रेडिट स्प्रेड बनाओगे तो बेटर रहेगा। अब ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। आने वाली वीडियोस में हम ऑप्शंस की और स्ट्रैटेजी सीखने वाले हैं। सो, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को फॉलो कर लीजिए और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन जरूर क्लिक करिएगा जिससे नोटिफिकेशन मिलती रहे। और विभू के चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, do subscribe. Finally we will see you in the next video. अगर आप Stock market में नए हैं, आपके पास फ्री में जाके Demat Account खुलवाने का एक अपॉर्चुनिटी है, आप फ्री में जाके बेस्ट ट्रेडिंग अकाउंट खुलवा सकते हैं। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। इनफैक्ट आप रेफर अर्न करके भी पैसे कमा सकते हैं। तो see you in the next video, till the time you go self made and जय हिंद।
जय हिंद।